Hello dear friends, welcome to learn India official channel. तो मैं आज आप लोगों को Indian geography के मोस्ट इम्पॉर्टेंट one-liner को करवा रहा हूँ। ओके डियर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये मेरा चैनल है डियर लर्न INDIA OFFICIAL, तो जो भी इसे सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर दें डियर। चलिए स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं geography. फर्स्ट में दिया गया है, ये one-liner के रूप में है डियर, तो आप लोग भी इसे एक बार ज़रूर देख लें क्योंकि ये जो भी क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट्स हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि प्राचीन भूगोल का जनक किसे बोला जाता है? तो प्राचीन भूगोल का जनक हिकेटियस को बोला जाता है। चलिए सेकंड क्वेश्चन है कि मानव भूगोल का लेखक, मानव भूगोल का लेखक फ्रेडरिक रिटजेल। और थर्ड है सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह, तो इसका बृहस्पति करेक्ट आंसर हो जाएगा। बृहस्पति होता है सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह। चलिए आगे दिया है कि सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह, तो सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह ये बुध होता है। सौर सूर्य के सबसे निकट ग्रह, सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो ये बुध ही है। आगे दिया है सूर्य एवं पृथ्वी से सबसे दूर ग्रह, तो सबसे दूर ग्रह कौन सा है? तो ये वरुण है, जिसे क्या बोला जाता है? नेपच्यून। आगे चलते हैं, ये दिया है कि पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह, तो पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा ग्रह है? तो ये शुक्र ग्रह है। ये सारे जो भी हैं सारे इंपॉर्टेंट्स हैं डियर, तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर वीडियो को पूरा देख लें। चलिए आगे दिया है सूर्य का निकटतम तारा, सूर्य का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? तो ये हो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रॉक्सिमी सेंचुरी। चलिए आगे है सर्वाधिक चमकीला एवं गर्म ग्रह, तो सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो ये शुक्र हो जाएगा। इसे पृथ्वी का बहन के रूप में भी जाना जाता है। चलिए आगे दिया है कि सर्वाधिक ठंडा ग्रह, तो सबसे ठंडा ग्रह वरुण है। वरुण क्यों है? क्योंकि सूर्य जो जहाँ यहाँ है तो सबसे लास्ट में, सबसे लास्ट में वरुण है, जिस कारण से यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण से क्या होता है, सबसे ज़्यादा ठंडा है। ओके, आगे दिया है कि सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह, तो सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। कितने टोटल उपग्रह हैं? तो 67 है। ओके, अभी यही करेक्ट आंसर मानना है क्योंकि मैं सर्च कर चुका हूँ 67। आगे दिया है कि बिना उपग्रहों वाला ग्रह, तो दो ग्रह हैं। ओके फ्रेंड्स, एक ये है बुध और एक शुक्र। बुध और शुक्र, इसमें कोई भी उपग्रह नहीं है।
आगे ये सारे जो भी है इंपॉर्टेंट्स हैं। फर्स्ट में दिया है ये कि लाल ग्रह, लाल ग्रह किसे कहा जाता है? तो ये मंगल ग्रह को बोला जाता है। नीला ग्रह किसे कहा जाता है? पृथ्वी को। पीला ग्रह किसे बोला जाता है? बृहस्पति को। हरा ग्रह किसे बोला जाता है? वरुण यानी नेपच्यून। ओके फ्रेंड्स, चलिए आगे चलते हैं। आगे दिया है कि जीवाश्म ग्रह, तो जीवाश्म ग्रह किसे बोला जाता है? तो ये चंद्रमा को बोला जाता है। लेटा हुआ ग्रह, लेटा हुआ ग्रह अरुण को, जिसे हम लोग यूरेनस भी बोलते हैं। आगे दिया है पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह। अभी हम पहले हम बता चुके हैं फ्रेंड्स कि पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह तो ये शुक्र है और ये सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह भी है। चलिए आगे दिया है कि चंद्रमा का, चंद्रमा पर दिन का तापमान तो कितना सेल्सियस है? 100 डिग्री सेल्सियस। और आगे दिया है कि भोर तथा सांझ का तारा, भोर तथा सांझ का तारा किसे बोलते हैं? शुक्र को। और शुक्र को पृथ्वी का बहन बोला जाता है, जुड़वा ग्रह भी बोला जाता है और ये सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है कि सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह, तो सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? ये गैनीमेड है। और गैनीमेड किसका उपग्रह है? तो ये बृहस्पति का उपग्रह है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह, तो ये डिमोस है। डिमोस सबसे छोटा उपग्रह है। आगे है कि शनि वा, शनि का सबसे बड़ा ग्रह, शनि जो ग्रह है उसकी सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो ये यहाँ उपग्रह होनी चाहिए, तो ये हो जाएगा टाइटन। और आगे दिया है वलय यानी छल्ला युक्त ग्रह, ये कौन सा है? शनि, छल्ला युक्त ग्रह। आगे दिया गया है कि सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह, तो सबसे कम समय में शुक्र, सूर्य का चक्कर कौन लगाता है? तो ये शुक्र और वरुण लगाता है। ओके, आगे दिया है सर्वाधिक चमकीला तारा, सर्वाधिक चमकीला तारा कौन सा है? साइरस। तो डियर फ्रेंड्स, ये जितने भी क्वेश्चन हैं सभी के सभी इंपॉर्टेंट्स हैं, इसलिए आप लोग का ये सभी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। आगे दिया है कि पृथ्वी के सबसे निकट तारे का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने में लगा समय कितना समय लगता है? तो ये 4.2 प्रकाश वर्ष, सबसे निकट, पृथ्वी के सबसे निकट। आगे दिया है कि सूर्य का केंद्र का तापमान, सूर्य के केंद्र का तापमान कितना होता है? 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस। और सूर्य की सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा पर रात का तापमान, चंद्रमा पर रात का तापमान कितना होती है? तो 180, माइनस एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस। आगे दिया है सूर्य का घ-, संघटक, यानी सूर्य जो बना है किससे किससे मिलकर के बना है? तो हाइड्रोजन एवं हीलियम के द्वारा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है सूर्य की ऊर्जा का स्रोत, सूर्य से ऊर्जा जो निकलती है किस रूप में? तो नाभिकीय संलयन के रूप में। ओके डियर, आगे चलते हैं अगले पन्ने में। बोल रहा है कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगा समय, सूर्य से सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? 8.3 मिनट्स या तो 500 सेकंड इसको बोल सकते हैं। 8.2 मिनट भी कहीं कहीं देख, देखने मिलता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता एक सेकंड के लिए। तो आगे दिया है भूस्थिर उपग्रहों की ऊंचाई कितनी है, यानी जो उपग्रह वगैरह जो है स्थित है तो कितने दूरी में, तो छत्तीस हजार किलोमीटर में पृथ्वी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगा समय, चंद्रमा का जो प्रकाश है वो पृथ्वी तक पहुंचने में 1.2 सेकेंड यानी सिक्सटी टू सेकेंड अप्रॉक्स लगती है। आगे है कि शनि की रिंग्स की खोजकर्ता कौन है, तो ये गैलीलियो है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है शनि के चारों वलयों की संख्या, शनि के चारों वलयों की संख्या कितनी है? सेवन। सबसे बड़ा बड़ा क्षुद्र ग्रह, सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन सा है? तो ये साइरस है। ओके डियर, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे दिया है कि क्षुद्र ग्रह स्थित है, तो क्षुद्र ग्रह कहाँ स्थित है? तो मंगल एवं बृहस्पति के बीच में, यानी इधर चार ग्रह है और इधर चार ग्रह, ये जो बीच में होता है ना इसी को क्षुद्र ग्रह बोला जाता है। ओके फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे दिया है, हेली पुच्छल तारा दिखता है, तो हेली पुच्छल तारा कितने वर्षों में दिखती है? तो छिहत्तर वर्षों के बाद दिखाई देती है। आगे है हेली धूमकेतु पुनः दिखाई देगा, पुनः कब दिखाई देगा? तो दो हज़ार बासठ में दिखाई देगा। आगे दिया है ओरियन नक्षत्र का भारतीय नाम क्या है? तो ये मृगा है। अंतरिक्ष में तारामंडलों की संख्या कितनी है? तो ये 89 है, नवासी। सबसे बड़ा तारामंडल कौन सा है? तो सेंटोरस है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया गया है कि चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा करता है। चंद्रमा जो है पृथ्वी की एक परिक्रमा कितने घंटे या दिनों में करते हैं? तो 27 दिन और 8 घंटे में करती है चंद्रमा पृथ्वी की। आगे है कि वायुमंडल की सबसे निचली परत, वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या बोलते हैं? तो क्षोभ मंडल बोला जाता है। ओके डियर, आगे है क्षोभ मंडल की मोटाई वृद्धि होती है, कब होती है सबसे ज़्यादा मोटाई मोटाई में वृद्धि? तो ये ग्रीष्म ऋतु में। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है कि क्षोभ मंडल के प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जाने पर तापमान घटता है, कितना घट जाता है? एक सौ पैंसठ मीटर ऊंचाई जाने पर तो 10 डिग्री सेल्सियस घट जाती है। आगे क्षोभ मंडल में एक किलोमीटर की ऊंचाई पर ताप घटता है, तो कितना घटता है एक किलोमीटर की ऊंचाई पर? तो six point four zero degree Celsius. आगे चलते हैं फाइव नंबर में, वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत, सबसे ऊपरी परत को क्या बोलते हैं? बहिर्मंडल। और अभी हम लोग पढ़ चुके हैं कि सबसे निचली परत तो क्षोभ मंडल है। आगे है मौसमी घटनाएँ जो घटती हैं किस मंडल में, यानी मौसम से संबंधित जो भी होती है किस मंडल में, तो ये क्षोभ मंडल करेक्ट हो जाएगी। आगे दिया है उल्का से संबंधित घटनाएँ, यानी जो हम लोगों को लगता है ना रात को कि ऊपर से नीचे कुछ आ रहा है छोटा तारा के रूप में, तो ये सभी मध्य मंडल में होती है। ओके फ्रेंड्स, और वायुयान उड़ते हैं, यानी वायुयान जो उड़ते हैं सभी जहाज वगैरह कि, किस में उड़ते हैं, तो ये समताप मंडल में उड़ते हैं। समताप मंडल यानी क्षोभ मंडल के ऊपरी मंडल को बोला जाता है। आगे है कि रेडियो एवं संचार संबंधित हैं आयन मंडल से। रेडियो एवं संचार यानी जो हम लोग न्यूज वगैरह के सुनते करते हैं, ये सारे किस कहाँ किस मंडल से आती है, तो आयन मंडल से आती है। आगे क्वेश्चन है कि मायोरी आदिवासी पाई जाती है, मायोरी आदिवासी कहाँ पाई जाती है? न्यूजीलैंड में। ये आदिवासी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। आगे दिया है कि सबसे लंबा रेल मार्ग, सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? Trans Siberian. ओके फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। कहते हैं स्कीमों के बर्फ का मकान कहलाता है। स्कीमों के बर्फ का मकान क्या कहलाता है? इग्लू। और ये स्कीमो जनजाति के द्वारा बनाया जाता है इस घर को। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया नीलगिरी पर्वत उदाहरण है, तो नीलगिरी पर्वत किसका उदाहरण है? भ्रांत पर्वत का। और अरावली पर्वत उदाहरण है तो ये अवशिष्ट पर्वत का। और अरावली पर्वत भारत की सबसे पुरानी पर्वत है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है जो राजस्थान में पड़ती है। भूकंपीय तरंगों का पता चलता है, भूकंपीय तरंगों का पता किस कहाँ पर चलता है? तो अधिक केंद्र पर। चलिए नेक्स्ट आगे है गल्फ स्ट्रीम व लेब्राडोर जलधाराएं हैं। क्या है गल्फ स्ट्रीम व लेब्राडोर जलधाराएं? तो क्रमशः ये क्या है? गर्म एवं ठंडी जलधाराएं। कहाँ ये पड़ती है? तो ये अटलांटिक महासागर में। आगे देखते हैं क्या क्या दिया है। आगे है कि भारत में विश्व के कुल वनों का प्रतिशत, विश्व में जितने भी वन हैं उसमें भारत का कितना प्रतिशत है वन में? तो 20.6% है। ओके फ्रेंड्स, आगे है अंगूर का उत्पादन। अंगूर का उत्पादन को क्या कहते हैं? तो विटीकल्चर बोला जाता है। मछली के पालन को क्या बोलते हैं? पीसीकल्चर। आगे दिया है बोर्निया द्वीप स्थित है। बोर्निया द्वीप कहाँ स्थित है? तो भारत व श्रीलंका के बीच मन्नार की खाड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी होगी कहाँ होगी? भूमध्य रेखा पर। चलिए आगे दिया है दो जगहों के बीच समांतर, तो दो जगहों के बीच समांतर कितना है? तो 12 घंटे 26 मिनट।
यानी जो हम लोग मैप पढ़ते हैं ना फ्रेंड्स इस तरह करके, तो ये जो डिस्टेंस होता है ना, तो ये 12 घंटे इतना जो डिस्टेंस होती है तो 12 घंटे 26 मिनट होती है। आगे दिया है कि पश्चिमी एवं पूर्वी घाट श्रेणियां हैं, कहाँ स्थित हैं? तो नीलगिरी पहाड़ी में, नीलगिरी पहाड़ी में पश्चिमी एवं पूर्वी घाट श्रेणियां स्थित है। आगे दिया है कि पृथ्वी पर वस्तु का भार सर्वाधिक है, यानी पृथ्वी पर वस्तु का भार सर्वाधिक कहाँ होगी? तो ये ध्रुवों पर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहलाता है। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ क्या कहलाता है? स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक डिग्री अक्षांश की दूरी कितनी है? एक डिग्री अक्षांश की दूरी 111 किलोमीटर। एक डिग्री देशांतर की दूरी 111.3 किलोमीटर। यानी यही ये, ये सब जो डिस्टेंस यहाँ होती है सो और ये वाला। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे दिया है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या कहा जाता है? तो ये 180 डिग्री देशांतर कब से कहने लगा है इसे? अठारह सौ चौरासी से। आगे दिया है कोडई, कोडई कनाल स्थित है। कोडई कनाल कहाँ स्थित है? तो पालनी पर्वत श्रेणी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीलंका के उत्तरी एवं दक्षिणी भाग को अलग करता है एलिफेंटा पास। श्रीलंका के उत्तरी एवं दक्षिणी भाग को अलग कौन करता है? एलिफेंटा पास, यानी पास मीन्स दर्रा। आगे दिया है दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कहलाती है। तो दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? गोरे। आगे है कि भूमध्य सागरीय ज्वाला जलवायु उपयुक्त है, किसके लिए उपयुक्त है? भूमध्य सागरीय, तो ये फलों के लिए उपयुक्त, उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय, विश्व मौसम विज्ञान संगठन तो ये जेनेवा है। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? यानी व्यापार वगैरह किस नदी में सबसे ज़्यादा होती है? तो ये राइन नदी में होती है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमध्य सागर की कुंजी, भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं? जिब्राल्टर जल संधि, यानी यहीं से खुलती है। आगे है कि हीरे की खान, हीरे की खान कहाँ है? किम्बरले। किम्बरले किस देश में पड़ती है? तो ये दक्षिण अफ्रीका में पड़ती है हीरे की खान। और सोने की खान जोहान्सबर्ग। ओके फ्रेंड्स, जोहान्सबर्ग होगा। और ये जोहान्सबर्ग कहाँ पड़ती है? तो ये दक्षिण अफ्रीका में ही पड़ती है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है कि सर्वाधिक वर्षा अंकित की जाती है, सर्वाधिक वर्षा अंकित कहाँ की जाती है? भूमध्य रेखीय पर। अखबारी कागज का उत्पादन देश, अखबार वगैरह जो मिलती है उसका पेपर जो होता है कहाँ से उत्पादन होता है? तो ये कनाडा से। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है कि लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ये मिनिकॉय। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप मिनिकॉय। एशिया की सबसे लंबी नदी, एशिया की सबसे लंबी नदी यांगटीसी नदी। ओके फ्रेंड्स, और ये चीन में पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक भूकंप आते हैं, सर्वाधिक भूकंप कहाँ आते हैं? प्रशांत महासागर में। रबर फसल है, रबर फसल किस मौसम के लिए उपयुक्त है? तो ये भूमध्य रेखीय जलवायु के लिए। ओके डियर, और ये लास्ट में है कि जापान का नागासाकी स्थित है। जापान का नागासाकी किस द्वीप में स्थित है? तो ये क्वीस द्वीप में स्थित है, क्वीस। आगे है कि ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाली गैस है। ओजोन परत को नुकसान कौन सी गैस पहुंचाती है? तो ये सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और ओजोन की खोज किसने किया था फ्रेंड्स? तो ये यूरे एवं वासवन ने। और कब किया था? तो 1932 में। और ओजोन परत की जो मोटाई मापी जाती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? डॉब्सन। आगे दिया है कि पर्ल टावर स्थित है। पर्ल टावर कहाँ स्थित है? तो ये शंघाई में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन कि ज्वालामुखी उद्गार स्थित कहलाता है। ज्वालामुखी जो यहाँ से निकलती है ना फ्रेंड्स, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो उसको क्या बोलते हैं? Crater. Next question, bio, biotech park स्थित है, तो ये भारत के लखनऊ में स्थित है, बायोटेक पार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का कुल क्षेत्रफल, भारत का कुल क्षेत्रफल कितनी है? तो ये बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है कि भारत का क्षेत्रफल कुल विश्व का कितना प्रतिशत है? ये सभी जानते हैं कि भारत के क्षेत्रफल कुल प्रतिशत विश्व में 2.42% है। आगे दिया क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान, यानी सब जो देश है ना उसमें सबसे बड़ा देश में कितना नंबर में आता है भारत? 7 नंबर में। फर्स्ट में आती है ये रूस, सेकंड में कनाडा, थर्ड में चीन, फोर में अमेरिका और फाइव में ब्राज़ील, सिक्स में ऑस्ट्रेलिया और ये सेवन में भारत आती है। ओके फ्रेंड्स, आगे दिया है कि विश्व की जनसंख्या का भारत में निवास करती है। भारत में कितनी परसेंट जनसंख्या निवास करती है विश्व में? तो 17.5%। ओके डियर, आगे दिया है जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान कि, कितना स्थान है? तो ये दूसरा है, यानी सबसे ज़्यादा चीन की जनसंख्या है, उसके बाद दूसरा भारत की है। आगे दिया है अक्षांशीय विस्तार एट, एट डिग्री फोर तो फ्रेंड्स आगे क्वेश्चन है कि अक्षांशीय विस्तार कितना है भारत का। तो भारत का अक्षांशीय विस्तार 8 डिग्री 4 सेकेंड से लेकर के 37 डिग्री 6 सेकेंड तक उत्तरी अक्षांश में। और पूर्वी देशांतर में कितनी है ये देशांतर में, देशांतर विस्तार तो 68 डिग्री 7 सेकेंड से लेकर के 97 डिग्री 25 सेकेंड पूर्वी देशांतर तक। आगे दिया है कि उत्तर से दक्षिण में विस्तार, यानी जो ये भारत मैप है, ओके फ्रेंड्स, तो ये उत्तर से लेकर के दक्षिण में विस्तार कितनी है, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 3214 किलोमीटर। ओके फ्रेंड्स, 3214। और पूरब से पश्चिम में विस्तार, यानी ये पूरब पड़ती है भारत का और ये पश्चिम, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, तो 2933 किलोमीटर। ओके फ्रेंड्स, और ये थोड़ा सा बचा हुआ है कि सबसे उत्तरी बिंदु, भारत की सबसे उत्तरी बिंदु क्या है, तो इंदिरा कॉल। भारत की सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल, जो कहाँ पड़ती है, जम्मू कश्मीर में। और भारत की सबसे पहला जल विद्युत केंद्र कौन सा है, तो ये दार्जिलिंग, जो पश्चिम बंगाल में पड़ता है। और आगे दिया चंदन का वृक्ष मिलता है, तो ये चंदन का वृक्ष कहाँ मिलता है, कर्नाटक में। अभी हम लोग ये मूवी देख चुके हैं केजीएफ, उसमें यहीं से बनाया गया था। तो आगे दिया है कि ज्वार भाटा उत्पन्न होने का कारण, ज्वार भाटा किस कारण से उत्पन्न होती है, तो ये चंद्रमा एवं सूर्य का आकर्षण होती है, जिस कारण से क्या उत्पन्न होती है, ज्वार भाटा समुद्र में, चंद्रमा एवं सूर्य का आकर्षण। और ये लास्ट क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय, तो ये अरब प्रायद्वीपीय है। ओके फ्रेंड्स, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को जितने भी मैं इसमें बताया हूँ सारे इंपॉर्टेंट्स हैं, तो आप लोग इसे अच्छे से ले लिए होंगे। और अगर समझ में नहीं आई होगी तो एक बार और ज़रूर देख लें, क्योंकि ये भी जो भी क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट्स हैं डियर। और पूरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।